यह मजदूरी वाला काम चलो सब्सक्राइब अभी तक चार्ज क्या हुआ करते थे प्रोटॉन और इलेक्टान पर चार्ज में इक्वल हुआ करते थे साइन में यह पोजिट हुआ करते थे यहां मैंगनिचूड ही चेंज कर दिया अगर मैं में गृट्तूड चेंज कर दूं तो मुझा कहानी यहां से स्टार्ट होता है अब प्रोटॉन पर इलेक्ट्रान पर चार्ज वन आप डे माइनस ये माइनस hydrogen एक proton है और एक electron चक्का लगा रहा है अगर एक hydrogen है तो अगर दोनों equal होते तो net charge 0 हो जाता लेकिन अभी जो proton जो अंदर वाला है उस पे charge E plus delta E है समझना और जो बाहर वाला उस पे charge minus E है तो net charge अब जो जाएगा Q वो E plus delta E E और minus E दोनों का जोट मतलब delta E अब एक hydrogen atom पे इतना चार्ज है delta E अब हमारे पास दो hydrogen atom है और वो दोनों एक दूसरे से D distance पर रखे हुए एक यह है और एक दूसरा वाला इधर है यह दोनों एक दूसरे से D distance पर रखे गए हैं जो कि बहुत ही ज्यादा है as compared to much greater than atomic size atomic size उससे ज्यादा है तो इन्हीं के बीच हमें नेट इलेक्ट्रेस्टेटिक फोर्स और ग्रेविटेशनल फोर्स और ग्रेविटेशनल फोर्स और इसमें थोड़ा सा कैल्पूलेशन ज्यादा आएगा बट ए है कि आप इसको करना है हम लोगों को तो करते हैं इलेक्टिकल फोर्स और ग्रेविटेशनल फोर्स का रैसियो निगालना है चलो तो सबसे पहले मैं इनके बीच इलेक्टिकल फोर्स निकाल लोगों इलेक्टिकल फोर्स वन बाई फोर पाई एफसाइली नॉट और इस पर चार्ज की वन है और इस पर चार्ज की टू है दो एटम है और यह डेल्टा ही है और यह भी डेल्टा ही है बराबर है तो इनका स्क्वायर कर दो मतलब डेल्टा का स्क्वायर और इनके बीच का डिस्टेंस डी का स्क्वायर एक्वेशन नुम्बर फस्ट बराबर है कि एक्चुली जो फोर्स है वो जीरो है बैलेंस में है नेट फोर्ट जीरो फोर्स है मतलब अब देखो जब इसको यहां पर रखो कि मेरे प्यारे बच्चों इसको यहां पर प्लस तो इस पर नेट चार्फ डेल्टा ही है और इस पर भी नेट चार्फ डेल्टा ही है तो इलेक्टो स्टेट की वज़े से इनमें रिपल्सन स्टार्ट हो जाएगा समझना और ग्रेविटेशन इसके पास मास है तो ग्रेवि से देखो तो electrical तो मैं निकाल लिया, gravitation निकाल लो, gravitation क्या होता है, capital G, mass, इसका mass दिया हुआ है, mass of hydrogen atom mh, और hydrogen atom का square, ammonium 2 और इनके उबिच का distance d square, यह दोनों आपस में equal हैं, क्योंकि net forces पे 0 है, इधर gravitation लगेगा, इधर repulsion लगेगा, तो डेल्टा यहां से calculate कर लो तो इन दोनों को equate कर दो F electrical is equal to F gravitation क्योंकि net force हो है वो 0 है मेरे प्यारे बच्चों बराबर है तो 1 by 4 pi epsilon not और डेल्टा E का square upon D का square is equal to Z mass of hydrogen का square upon D का square तो D square ने D square को तो हमें डेल्टा E चाहिए तो डेल्टा E की जो वेल्व आ जाएगी वा जाएगी 4 pi epsilon not और capital Z mass of H का square अंडर रूट इस इस दा डेल्टा E finally 4 pi epsilon not यह अब वेल्व पूटब करना है तो वेल्व पूटब करो यहां से 1 by 4 pi epsilon not की जो वेल्व होती है वो होती है 9 into 10 की पाउड 9 epsilon not की वेल्व 1 upon 9 इसका मतलब बेग होगा की 9 into 10 की पाउड 9 अब G, G की वेल्व डालो तो 6.67 into 10 की पाउड माइनस 11 multiply कर दो mass 6.67 into 10 की पाउड माइनस की वेल्व दिया होगा 6.67 into 10 की पाउड माइनस 27 1.6 यहां से आजाएगा 1.67 into 10 की पाउड माइनस 27 का square यह सब अंडर रूट है और यह जो खतरनाक काम है वो खतरनाक काम आप करोगे approximately calculate कर लेना approximately 10 की पाउड माइनस 37 की आसपस आ जाएगा delta E approximately 10 की पाउड माइनस 37 कुलाम this is the charge तो यह final इसका solution है और देखो इसको देख लेना इसको